नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं पन्ना के बारे में, जो एक मध्य प्रदेश का ज़िला है। आपने पन्ना का नाम सुना तो ज़रूर होगा, इसे the diamond city of India के नाम से जाना जाता है। भारत में सबसे ज़्यादा हीरा पन्ना में ही मिलता है, इसीलिए इसे हीरा नगरी के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, यूँ तो मध्य प्रदेश में ऐसी कई जगह हैं जो अलग-अलग कारणों से पूरे मध्य प्रदेश में जानी और मानी जाती हैं। ऐसे कई ज़िले हैं जो पूरे बुंदेलखंड में अलग-अलग कारणों से प्रसिद्ध हैं, लेकिन पन्ना मध्य प्रदेश का एक ऐसा ज़िला है जिसने अपने कुछ कारणों से पूरे बुंदेलखंड में और पूरे भारतवर्ष में प्रसिद्धि प्राप्त की हुई है। तो पन्ना इतना प्रसिद्ध क्यों है? यहाँ पर हीरा के अलावा और भी क्या-क्या चीज़ें हैं जो इसे इतना प्रसिद्ध बनाती हैं, इसका इतिहास क्या है, ये सब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। और पन्ना से जुड़ी हुई छोटी से छोटी बात आपको हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हीरा नगरी के नाम से प्रसिद्ध पन्ना मध्य प्रदेश का एक ज़िला है जो उत्तर पूर्व विंध्याचल की पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य स्थित है। यह एक पुराण ऐतिहासिक नगर है। इसका उल्लेख विष्णु पुराण और पद्म पुराण में किलकिल प्रदेश से आता है। नागवंश की कुलदेवी पद्मावती, जो किलकिला नदी के किनारे जिनका मंदिर आज भी है और इसी कारण इसका नाम पन्ना पड़ा है। लोगों का मानना है कि पद्मावती के मंदिर के कारण ही इसका नाम पन्ना पड़ा। शुरुआत में इसे पहले पद्मा, फिर प-, परना झिरना और अंत में इसे पन्ना कहा जाने लगा। इसकी स्थिति पन्ना के उत्तर में बांदा जिला, पूर्व में सतना जिला, दक्षिण में कटनी और दमोह तथा पश्चिम में छतरपुर जिला है। इस तरह यह चारों ओर जिलों से घिरा हुआ है। चलिए अब बात करते हैं इसके इतिहास के बारे में। यह मूल रूप से तेरहवीं शताब्दी तक एक गौंड क्षेत्र था। 1675 में बुंदेलखंड में महाराजा छत्रसाल का शासन था। उनका बोलबाला पूरे बुंदेलखंड में हुआ करता था। उनके आध्यात्मिक गुरु थे स्वामी प्राणनाथ जी और उन्हीं के आदेश पर महाराजा छत्रसाल ने पन्ना को अपनी राजधानी बनाया था। तभी से इसका महत्व बढ़ने लगा था। इसी कारण इसे महाराजा छत्रसाल के शहर के रूप में भी जाना जाता है। महाभारत कालीन विराट नगर की पहचान यहाँ के बरहटा से ही की जाती है। लोगों का मानना है कि पांडवों ने अपने वनवास का अधिकतम समय यहाँ पर बिताया है। इसमें पन्ना श्रृंखला नामक पर्वतीय क्षेत्र भी शामिल है। कहा जाता है कि भगवान श्री राम अपने वनवास के समय पन्ना से होते हुए चित्रकूट पहुँचे थे, जहां उन्होंने अपने वनवास के 12 वर्ष व्यतीत किए। स्थानीय लोगों का मानना है कि प्राचीन काल में पन्ना बस्ती किलकिला नदी के उस पार हुआ करती थी, जहां राजगोंड और कोल लोगों का राज्य था। पन्ना से 2 मील दूर महाराज छत्रसाल का पुराना महल आज भी खंडर के रूप में है। पन्ना को 18वीं और 19वीं शताब्दी में परना भी कहते थे। 1921 में यहाँ नगर पालिका का गठन हुआ।
अप्रैल उन्नीस सौ उनचास के पूर्व यह जिला विंध्य प्रदेश का हिस्सा था, जिसे 1 नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश में मिला लिया गया। 20 अक्टूबर 1972 को सागर संभाग की स्थापना हुई। इससे पहले पन्ना रीवा संभाग में आता था, लेकिन 20 अक्टूबर 1972 के बाद सागर संभाग बन जाने के बाद इसे सागर संभाग में मिला लिया गया। अब बात करते हैं हीरो की खान के बारे में। पन्ना मुख्य रूप से हीरो की खान के लिए ही जाना जाता है। पन्ना हीरो के लिए विश्व प्रसिद्ध है। दुनिया में सबसे बड़ा हीरा मिलने का रिकॉर्ड पन्ना के नाम ही है। इसी कारण इसे the diamond city of India के नाम से भी जाना जाता है। भारत में सबसे ज़्यादा हीरा पन्ना में ही मिलता है और यह भारत का एकमात्र ऐसा प्रदेश है जहाँ हीरा इतनी मात्रा में पाया जाता है, जहाँ हीरा मिलता है। पन्ना का हीरा दुनिया में जाना और माना जाता है, इसी कारण इसे हीरो की नगरी के नाम से भी जाना जाता है। और अब बात करते हैं पन्ना के मंदिरों के बारे में। पन्ना अपने प्राचीन और सुंदर मंदिरों के लिए भी प्रसिद्ध है। यहाँ के मंदिर पूरे बुंदेलखंड में चर्चित हैं, इसी कारण इसे मंदिरों की नगरी भी कहा जाता है। यहाँ पर ऐसे अनेक मंदिर हैं जो पूरे प्रदेश में जाने और माने जाते हैं। यहाँ पर प्राचीन और सुंदर मंदिरों की भरमार है। यहाँ पर कई ऐसे मंदिर हैं जो काफ़ी प्रसिद्ध हैं। तो चलिए आपको उनमें से कुछ मंदिरों के बारे में बताते हैं। नंबर एक, श्री बलदेव जी मंदिर। यह मंदिर रोमन वास्तुकला से प्रेरित है। मंदिर में बड़े स्तंभों के साथ महामंडप नामक बड़ा हॉल बनाया गया है। इसे एक उभरे हुए मंच पर बनाया गया है ताकि बाहर से भी दर्शन किए जा सकें। श्री बलदेव जी की आकर्षण प्रतिमा का निर्माण काले सलिग्राम पत्थर से किया गया है। इसकी सुंदरता देखते ही बनती है। यह मंदिर लंदन पैलेस श्रेणी पर आधारित है। यह मंदिर श्री कृष्ण के बड़े भाई बलदाऊ जी को समर्पित है। बलदाऊ जी का यह दुनिया में शायद पहला और आखिरी मंदिर है। इसकी खास बात यह है कि इसमें हर चीज़ सोलह की गिनती में है, जैसे सोलह खंभे, सोलह दरवाजे। बलदेव मंदिर शहर की बेहतरीन संरचनाओं में से एक है। नंबर दो है जुगल किशोर मंदिर। जुगल किशोर मंदिर का निर्माण पन्ना के चौथे राजा महाराज हिंदूपत सिंह ने करवाया था। उन्होंने अपने शासनकाल सत्रह सौ अट्ठावन से 1778 के बीच इस मंदिर को बनवाया था। पन्ना के जुगल किशोर पूरे बुंदेलखंड में प्रसिद्ध हैं। यह श्री कृष्ण का एक ऐसा मंदिर है जो पूरे बुंदेलखंड में जाना और माना जाता है। यह श्री कृष्ण का अष्टि सिद्ध सलिग्रह विग्रह है, जहाँ पर लोग दूर दूर से दर्शन के लिए आते हैं। लोगों का मानना है कि मंदिर में रखी गई श्री कृष्ण की मूर्ति को वृंदावन से ओरछा होते हुए लाया गया था।
यहाँ के मंदिर में मूर्ति जो है वो बुंदेलखंडी पोशाक में विराजमान है। श्री कृष्ण के मुकुट में रतन जड़े हुए हैं। इस मंदिर को पन्ना के जुगल किशोर के नाम से भी जाना जाता है और लोगों की आस्था बहुत गहराई से इस मंदिर के साथ जुड़ी हुई है। नंबर तीन है श्री प्राणनाथ मंदिर। स्वामी प्राणनाथ जी का मंदिर बहुत ही चर्चित है। यह मंदिर महाराज छत्रसाल के आध्यात्मिक गुरु स्वामी प्राणनाथ जी को समर्पित है। लोगों का मानना है कि प्राणनाथ जी ने 11 वर्षों तक यहाँ तपस्या की और फिर मंदिर में एक गुंबद के अंदर समाधि ले ली। इसे सोलह सौ बानवे में बनवाया गया था। मंदिर को छह भागों में बांटा गया है। श्री गुम्बट जी मंदिर, श्री बंगला जी मंदिर, श्री सदगुरु मंदिर, श्री बैजूराज मंदिर, श्री चोपड़ा मंदिर और श्री खंजड़ा मंदिर। इनमें से श्री गुम्बट जी मंदिर नौ संगमरमर के गुंबदों वाली एक गोलाकार इमारत के रूप में है। इसमें से आठ गुंबद आठ दिशाओं को दर्शाते हैं और केंद्र का गुंबद में एक दिव्य स्वर्ण कलश पर महामती की पाँच शक्तियों का प्रतीक एक पंजा लगा हुआ है। इसका द्वार चांदी से बनाया गया है, जो इसकी शोभा बढ़ाता है। और अब बात करते हैं panna national park के बारे में। इसे उन्नीस सौ इक्यासी में बनाया गया था। उन्नीस सौ चौरानवे में इसे tiger रिजर्व घोषित कर दिया गया। panna national park पूरे देश में प्रसिद्ध है। यहाँ का मुख्य आकर्षण है टाइगर्स। हालाँकि यहाँ और भी कई प्रकार के जानवर और पशु पक्षी देखे जा सकते हैं। पार्क में आप समुद्री जीव भी देख सकते हैं, क्योंकि पार्क के पास एक केन नदी है जो बहुत ही बड़ी और चर्चित नदी है। यहाँ के पानी में आप यूराशियन ईगल, उल्लू, ब्लैक इविस, मगरमच्छ, घड़ियाल देख सकते हैं। यहाँ पर कई तरह के सांप जैसे पाइथन, किंग कोबरा भी नज़र आते हैं। चीता, स्लोथ बियर, चिंकारा, नीलगाय, सांबर, जंगली बिल्ली आदि भी इस पार्क में आसानी से देखे जा सकते हैं। panna national park में पक्षियों की लगभग 200 प्रजातियाँ हैं। यहाँ पर छह प्रजातियों के गिद्ध पाए जाते हैं, जिनमें बिल्ड गिद्ध, वाइट बैक गिद्ध, एशियन किंग गिद्ध, हिमालयन ग्रीफॉन गिद्ध, इजिप्टियन और यूरेशियन गिद्ध शामिल हैं। सर्दी के मौसम में यहाँ कई तरह के प्रवासी पक्षी भी देखने को मिलते हैं। इनमें से कुछ इस प्रकार हैं: paradise flycatcher, pond heron, white neck stork, honey buzzard, quail nightjar, spotted dove, kingfisher, बुलबुल, भारतीय बायाबीर आदि। और भी अगर आपको यहाँ घड़ियाल देखने हैं तो घड़ियाल देखने के लिए आप कैन घड़ियाल अभ्यारण्य जा सकते हैं, जो कैन और खुद्दर नदी के संगम स्थल पर बना हुआ है। panna national park में आप हाथी की सवारी और बोटिंग का मज़ा भी ले सकते हैं।
पांडव फॉल। पांडव फॉल पन्ना राष्ट्रीय उद्यान के अंदर स्थित है। यह एक शांत झरना है। पांडव जलप्रपात पन्ना में केन नदी की एक सहायक नदी द्वारा गिराया जाता है। यह एक बारहमासी झरना है। गिरता हुआ झरना लगभग 30 मीटर की ऊंचाई से एक तालाब में गिरता है। इसे हरे भरे जंगलों से घिरा हुआ माना जाता है। इसके चारों ओर हरे भरे जंगल हैं जो देखने में बड़े ही सुंदर लगता है। पांडव फॉल्स की शांति, पवित्रता और रहस्यमय वातावरण स्थानीय लोगों को और पर्यटकों को आकर्षित करती हैं। इसके आसपास कुछ प्राचीन गुफाएँ भी हैं। लोगों का मानना है कि महाभारत के समय पांडव यहाँ पर कुछ समय के लिए रुके थे। इसी झरने में वो स्नान किया करते थे और इन्हीं गुफाओं में उनका निवास था। यहाँ पर कई प्रकार के ऐसी चीज़ें हैं जो आपको देखने में बहुत ही आकर्षित लगेंगे। यहाँ पर कई तरह के अभ्यारण्य हैं जिनमें कई प्रकार के जीव देखने को मिलते हैं। इस पार्क में घूमने का सही समय सर्दी का मौसम है, क्योंकि उस समय यहाँ पर इतना सुहावना लगता है कि जो आपका मन मोह लेगा। पन्ना तालाबों के लिए भी बहुत चर्चित है और यहाँ कई ऐतिहासिक तालाब हैं जो इस प्रकार हैं। धर्म सागर तालाब। यह तालाब सूफी संत मदार शाह की स्मृति में बनवाया गया था, जो मदार टुंगा पहाड़ी की तलहटी में बना हुआ है। यह बहुत गहरा है, इसका पानी साफ निर्मल रहता है, इसमें कमल भी खिलते हैं। लोकपाल सागर तालाब। पन्ना के राजा लोकपाल सिंह ने इसे बनवाया था। यह खेरा पहाड़ी बस मार्ग पर बना हुआ है। यह पन्ना नगर बस्ती से संलग्न एक निस्तारी तालाब है। नृपत सागर तालाब। इसे पन्ना के महाराज नृपत सिंह ने अपने शासनकाल में बनवाया था, जो आज भी ज्यों का त्यों है और लोग इसे पीने के लिए इसका पानी इस्तेमाल करते हैं। रामकुंड तालाब। सारंग गाँव में रामकुंड नाम से प्राचीन तालाब है। यहाँ अनेक मंदिर हैं और देवालय भी हैं। इस तालाब को प्राचीन काल में से पवित्र माना जाता रहा है। मकर संक्रांति पर रामकुंड सरोवर पर मेला भी लगता है। मकर संक्रांति के दिन लोग इसमें डुबकी लगाते हैं, जिसे बुंदेलखंड में बुड़की लगाना भी कहा जाता है और यह आज भी उतना ही चर्चित है। इसके अलावा भी पन्ना में बहुत से तालाब हैं, जैसे रैपुरा का तालाब, कुठार तालाब, अजयगढ़ के तालाब, जोधपुर तालाब, कुंवरपुरा का तालाब, विक्रमपुरा तालाब, रानी ताल तालाब, राजा तालाब, कुआँ तालाब, खमरिया तालाब आदि। अन्य भी ऐसे कई तालाब हैं जो काफ़ी चर्चित हैं। तो यह थी जानकारी पन्ना के बारे में। आप लोगों ने पन्ना से जुड़े हुए सिर्फ हीरों की खान के बारे में ही सुना होगा, लेकिन हीरो के अलावा पन्ना में ऐसा और भी बहुत कुछ है जो देखने लायक है और जिसे देखने के लिए दुनिया भर से लोग आते हैं, जिनमें panna national park सबसे ज़्यादा चर्चित और प्रसिद्ध है।
तो आप भी पन्ना घूमने ज़रूर आइए। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।